नमस्कार दोस्तों हम सबके लिए खुशकबर ये है कि State Bank of India ने Fixed Deposits पे New Interest Rates का Announcement किया है जो कि 28 फर्वरी 2018 से लागू होगा तो आएए इस नए Interest Rates को हम डीटेल में समझते हैं जोस्तों जहां तक New Interest Rates on Fixed Deposits बिलोव 1 क्रोर यानि कि 1 क्रोर से नीचे के Fixed Deposits पे नए Interest Rates कुछ इस तरह से है साथ से 45 दिनों के लिए Revised Interest Rate है 5.75% जो कि पहले 5.25% था वहें Senior Citizens के लिए नया Interest Rate है 6.25% जो कि पहले 5.75% था वहें 46 से 179 डेस के लिए New Interest Rate है 6.25% जो कि पहले भी 6.25% ही था यानि कि कोल चेंजिस नहीं है वहें Senior Citizens के लिए भी ये 6.75% ही है यानि कि कोई भी चेंजिस नहीं है वहें 180 से 210 दिनों के लिए अगर हम Fixed Deposit करते हैं तो हमें नया Interest Rate मिलेगा 6.35% जो कि पहले 6.25% था यानि कि 0.10% का इंक्रिमेंट है वहें Senior Citizens के लिए नया Rate है 6.85% जो कि पहले 6.75% था यहां भी 10.10% का इंक्रिमेंट है वहें 211 दिनों से एक साल के लिए नया Interest Rate है 6.40% जो कि पहले 6.25% था वहें Senior Citizens के लिए 6.9% है जो कि पहले 6.75% था वहें एक साल से 455 दिनों के लिए नया Interest Rate है 6.40% जो कि पहले 6.25% था वहें Senior Citizens के लिए यह Rate है 6.90% जो कि पहले 6.75% था वहें 456 दिनों से 2 साल के लिए नया Interest Rate है 6.40% जो कि पहले 6.25% था वहें Senior Citizens के लिए यह नया Rate है 6.90% जो कि पहले 6.75% था वहें 2 से 3 सालों के लिए अगर हम FD करते हैं तो नया Interest Rate है 6.50% जो कि पहले था 6% वहें Senior Citizens के लिए यह नया Rate है 7% जो कि पहले 6.50% था अब बात करते हैं 3 साल से 5 साल के लिए Fixed Deposit पे तो नया Rate है 6.50% जो कि पहले 6% था वहें Senior Citizens के लिए नया Rate है 7% जो कि पहले 6.50% था अब बात करते हैं 5 साल से 10 साल के लिए Fixed Deposit पे तो नया Rate है 6.50% जो कि पहले 6% था यानि कि 0.50% का Increment है वहें Senior Citizens के लिए यह नया Rate है 7% जो कि पहले 6.5% था दोस्तों अब बात करते हैं SBI के new interest rates on FD 1 करोड से 10 करोड के बीच अगर हम FD करते हैं तो तो ये rate कुछ इस तरह से है साथ से 45 दुनों के लिए नया revised rate है 5.75% जो कि पहले 5.25% था वहें senior citizens के लिए ये rate है 6.25% जो कि पहले 5.75% था वहें 46 to 179 days के लिए नया interest rate है 6.70% जो कि पहले 6.25% था वहें senior citizens के लिए ये नया rate है 7.20% जो कि पहले 6.75% था वहें 180 से 210 दिनों के लिए fixed deposits पे SBI का नया interest rate है 6.70% जो कि पहले 6.25% था वहें senior citizens के लिए ये rate है 7.20% जो कि पहले 6.75% था मैं 211 दिनों से लेकर एक साल तक के लिए अगर हम fixed deposit करते हैं 1 करोड से 10 करोड के 20 तो हमें SBI के तरब से नया interest rate मिलेगा 6.75% जो कि पहले 6.25% था और senior citizens के लिए ये rate है 7.25% जो कि पहले 6.75% था वहें एक साल से 455 दिनों के लिए ये interest rate है 6.75% जो कि पहले 6.25% था वहें senior citizens के लिए ये rate है 7.25% जो कि पहले 6.75% था वहें 456 दिनों से 2 साल के लिए अगर हम fixed deposit करते हैं 1 से 10 करोड के 20 तो हमें SBI की तरब से नया interest rate मिलेगा 6.75% जो कि पहले 6.25% था और यही rate senior citizens के लिए है 7.25% जो कि पहले 6.75% था वहें 2 से 3 सालों के लिए अगर हम FD करते हैं तो हमें नया interest rate मिलेगा 6.75% जो कि पहले 6% था और senior citizens के लिए ये rate है 7.25% जो कि पहले 6.50% था वहीं 3 से 5 सालों के FD के लिए हमें नया interest rate मिलेगा 6.65% जो कि पहले 6% था और senior citizens के लिए ये नया rate है 7.15% जो कि पहले 6.50% था वहीं 5 से 10 सालों के लिए है अगर हम 1 से 10 करोड के बीच fix deposit करते हैं तो हमें SBI के तरब से नया rate मिलेगा 6.25% जो कि पहले 6% था और senior citizens के लिए ये rate है 6.75% जो कि पहले 6.50% था दोस्तों आसा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया अगर वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें नमस्कार जैहिंद